हालो प्रेंट मैं हुदीला लखिरसोई में आप सभी कर स्वागत है आज हम बनाएंगे खौली स्पेचल खेट्री की रेष्पी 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 होली की तिहार में गुजिया की बिना अधुरी सी लगती है उसी चरीके से हिमारे खेट्री में खेट्री के बिना तिहार तो यह सिंपल तरीके से ठ्टी को बलाएं जाती है लेकिन आर्वे मना रही हूं मसाले ठ्टी तो मसाले ठ्टी बनाने यहां फर्मे ले रही हूं दो चमाज अजवाइन दो चमाज जीरा है दो चमाज घ्रिया है दस तुखी मेर्ची एक वाली तो से हम पहले अगरी से भूल लेगे पहले लिए कर चापन भी खला जाता है और शाहर्व को बढ़ गया जाता है तो तो चब्छी से हम भूल लेगे इसको जिरा दर्याब में जोड़ी से भून गई है गरम हो चुकी है तो हमील निकाल लेंगे एक प्लेत में अब इसे हम दर्दरी कुट लेंगे या तो फिर पीस लेंगे दर्दरी सी तो मैं कुट के लिए रही हूं थोड़ी-थोड़ी सी डालेंगे गरम-गरम इस तरह से दर्दरी कुट लेंगे इसको बहुत ज्यादा चिकना नहीं करना है तो देख सकते हमको इतना ही रखना है इस तरह से हमको धनिया का दो तीन तुकड़ा बजाने की और धनिया साबुद्धी रहना चाहिए इस्वास अच्छा से आता है फेटरी में अब इसे क्लेग में निकाल दो फिसे इसी तरह से सारी को हम पहले कुटके ले लेते हैं मसाले को हमको दरदरी कुटके ले लेना है आरा है परत Ivan हम बड़ा बर्तन ले लेली हैं उसमें हम पहले से चान की ले लेंगे चार कटोरी लेंगे कोई भी कटोरी या माग Vatican नाबते हैं उसमें आप 4 कर्टोरी ये बेशन लेंगे चार कर्टोरी चने के बेशन ले लिए हैं तो इसमें हम डालेंगे स्वाधिमसार नामा मसाले डालेंगे जो हमने खड़े मसाले कुट के लिए लिए हैं इसमें हम डालेंगे तिल है वाइट वाली तो 4-5 चम्माज हम ले लेंगे बहुत साथ आती है थेटरी में तो ये में 4 चम्माज तिल ले लेंगे इसमें हम डालेंगे मोवान के लिए गरम तेल ये मैंने 2 बड़े चम्माज डाल दिन या तो फिर आधी कटोरी आपनापके भी ले सकते हैं बिल्कुल गरम होना चाहिए तेल तो इस तरह से इसको मिलाएंगे सबसे पहले वेशन को इस तरह से तेल में अच्छे से मोवान लगाएंगे इस तरह से हमको वेशन में अच्छे से मोवान को इस तरह से मिक्स करना है ताकि हमारी थेट्री है बहुंच ज़्यदा क्रिश्पी बने तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना इसको और थोड़ा थोड़ा इसमें पानी मिक्स करेंगे और इसको टाइट वाली डोव बनाएंगे इसमें हल्दी भी डाल सकते हैं बट में नहीं डालती इसमें ठेट्री में आपको पसंद है तो डाल सकते हैं थोड़ा थोड़ा पानी धाल दे जाएंगे अब टाइट वाला इसका डो बनाएंगे तो इस तरह से हमको डो लगाना है ज्यादा टाइट भी नहीं और ज्यादा नारम भी नहीं तो सबसे पहले हम हाथ साप कर लेते हैं फिर ठेट्री बनाते हैं जए पिर ठेट्री बनाना इस्टार करते हैं तो सबसे पहले हाथ में हम थोड़ा सरथ ले लाएंगे इस तरह हैं चकले लेंगे हैं यहें पनाने की लिए और क्षोटा सा हम लेंगे इस तरह से कि इस अ Luur करेंगे और तोनों तरब पकड़ते हुए इस तरह से हमको दोनों हाथों से ठीट्री को चिपका देना है तो देख सकते हैं इस तरह से हम बना लेंगे ठीट्री को और अपने हिसाब से डिक जैसे भी डिजान चाहिए उस तरह से भी बना सकते हैं तो एक खाली में हम रखती जाएंगे फिर एक बड़ा लोई लिली हूं उनकी दुसरा डिजाइन बना रही हूं पिरसे फिक्स इसको लंबा करेंगे तोड़ा लंबा कारेंगे इसको और पतले कर लेना इतरा और दोनों हाथ से इसको मिला देंगे और इसे भी मिलाएंगे और ठेल पिको इस तरह से दोनों हाथ से चिपका देंगे तो एक हमारी बन गई ये वली डिजाइन है पिर एक बड़ा सा लोल लेंगे फोल करेंगे फिर लंबा इसको वेल लेंगे अपनी हिसाब से अलगलग डिजाइंग में ट्रेट्री को बना सकते हैं हैं तो लाई दो त्री डिजाइंग बना के अपनी हारी हूं अई होगे लंबे इस तरह से तो हमें पकड़की तरह से उनाना है अब इसको चकुली की तरफ इसको से बेंगे हैं यह हमारी बन गई चकुली तो पहले ठेट्री को बनानेंगे उसके बाद हम फिर फ्राइगे करेंगे तो देख सकते हैं मैं त्री को किते अच्छी डिजाइनों में बना लें तो इस तरह से हमको बना के पहले से रख ले देना हैं उसके बाद हम फ्राइगे मैं तेल चड़ा दी हूँ और तैल हमारे इसे घरम और Ganam करेंगे अच्छी सी गरम हो भी है तो हम डालेंगे ठेक्री को लिइकक करके और क्या होता है कई बार ठेक्री को मूह घ공 जाता है तो आप क्या करें जयसे तो इसमें पानी चुके हाथ से इस तरह से आपको दबा के ले लेना है और इसमें जो हो है ओलें पुलेंगी विकक करके हम ठीक कुटालेंगे जिसना हम तेल में आसके बहुत ज्यादा तम गरम भी नहीं करना है तिल्को अरे ठंडी विन्यत्न में इसको फ्राइ करेंगे दिमीजी आज में अच्छे से शिख गई है तरफ आप इसको हम पल्टी कर देंगे और फिर अच्छे से इसको फ्राइब होने जेंगे करते हैं तरफ देख सकते हैं हमारी शेक्टी जे होया गडन शॉपाय हो गई है तो इसे में निकान लेते हैं आप में विल्कुल स्वान लगती है नहीं के बडाबर ते बिल्कुल नहीं सुप्ती है अच्छे तो इसी तरह तरह से शारी च्रेटरी बनाएं त्यार चलिए हैं और खाने में बहुत ज्यादा स्वाधिश लगती है यह हमारी च्छेटिजगर की फेमस फुली स्पेसल च्रेटरी की रेश्पी है तो देख बहुत दीख कृटकूरी सी बनी है और इसे मेहने भर के लिए इसे स्टोर करके डग सकते हैं बिल्कुल खराब नहीं होती तो इस उली जरूर श्राइ करें जरूर बनाके देखिए च्छेटिजगर की फेमस ट्रेटरी है यह और रेश्पी अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और म मुझे कमेंड करें जरूर बताइए कि मेरी रेश्पी कैसे लगती है तो अब फिर मिलती है एक नहीं वीडियो के शार्थ तरतक लिए बाई बाई